आज के वक्त में भगवान के रिश्ते को जिस तरह इंसानों से और इंसान के रिश्ते को भगवान से जोड़ा गया है, वो Kantara movie में देखने लायक है। ऋषभ शेट्टी के निर्देशन में बनी इस फिल्म ने न केवल साथ में रिलीज बाकी मूवीज को पीछे छोड़ दिया, बल्कि आज ये आईएमडीबी पर सबसे ज्यादा रेटिंग वाली फिल्म बन गई है। इस फिल्म में दिखाए गए भुताकोला रिचुअल्स के बारे में लोगों में काफी उत्सुकता देखी जा रही है और आज हर कोई इसके बारे में जानना चाहता है। लेकिन ये फिल्म आपको तभी अच्छे से समझ आएगी जब आप इस फिल्म में दिखाए गए पंजुरली और गुलिगा ये दो दैवों के बारे में जानेंगे कि आखिर ये है कौन। तो पहले हम बात करते हैं पंजुरली देवा के बारे में। तो तुलु भाषा में पंजुरली का अर्थ होता है जंगली सुअर, यानी वराह अवतार के देवा। ये कुछ कुछ भगवान विष्णु के वराह अवतार की ही तरह है। तुलु लोगों में पंजुरली देव सबसे प्राचीन देवताओं में से एक हैं। पंजुरली देव की उपासना दक्षिण भारत के विशेषकर कर्नाटक और केरल के कुछ हिस्सों में की जाती है। वहाँ इनकी दंत कथाएं बड़ी प्रचलित हैं, लेकिन देश के अन्य हिस्सों में इसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार एक वराह के पांच पुत्र हुए, लेकिन उनमें से एक नवजात बच्चा पीछे छूट गया। वो भूख प्यास से तड़पने लगा और मृत्यु के कगार पे आ खड़ा हुआ। उसी समय माता पार्वती वह भ्रमण करते हुए आई। जब उन्होंने उस नवजात वराह शिशु को देखा तो उन्हें उस पर दया आ गई और वे उसे लेकर कैलाश आ गई। वहां वो अपने पुत्र की भांति उसका पालन करने लगी। समय बीता और उस बच्चे ने एक विकराल वराह का रूप ले लिया। उसके दांत निकल आए, जिससे उसे बड़ी परेशानी होने लगी। उस खुजलाहट से बचने के लिए वो पृथ्वी पर लगी सारी फसलों को नष्ट करने लगा। इससे संसार में खाने की कमी हो गई और लोग भूख से परेशान हो गए। ये देखकर भगवान शंकर ने सृष्टि के कल्याण के लिए उस वराह का वध करने का निश्चय किया। लेकिन जब माता पार्वती को ये पता चला तो उन्होंने महादेव से उसके प्राण न लेने की प्रार्थना की, जिससे महादेव ने उसका वध नहीं किया, लेकिन उसे कैलाश से निकाल दिया। अपनी प्राण रक्षा के बाद उस वराह ने महादेव और माता पार्वती की अभ्यर्थना की, जिससे भोलेनाथ ने प्रसन्न हो उसे एक दिव्य शक्ति के रूप में पृथ्वी पर जाने और वहां पर मनुष्य और उनकी फसलों की रक्षा करने का आदेश दिया। तब से वो वराह पृथ्वी पर पंजुरली देव के रूप में निवास करने लगे और पृथ्वी पर फसलों की रक्षा करने लगे। और इन्हीं दैवों को इस मूवी में राजा शांति के बदले गांव वालों को जमीन देकर अपने साथ राजमहल ले आते हैं। अब बात करते हैं गुलिगा देवा के बारे में, जिन्हें हम क्लाइमैक्स में शिवा के अंदर शरीर में देखते हैं। तो उसकी कहानी कुछ ऐसी है कि प्राचीन कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती महादेव के लिए भस्म लाई। उस भस्म में एक कंकड़ था जिसे भोलेनाथ ने पृथ्वी पर फेंक दिया।
उसी कंकड़ से गुलिगा देव अपने उग्र रूप में जन्मे। उन्होंने महादेव से पूछा कि मैं कहाँ जाऊँ? इस पर भोलेनाथ ने उन्हें भगवान विष्णु के पास उनकी सेवा करने भेज दिया। लेकिन उनकी अजीब हरकतों से परेशान होकर भगवान विष्णु ने उन्हें पृथ्वी पर नेना उल्ला संग के नाम की राक्षसी के गर्भ में भेज दिया, जहां गुलिगा देवा नौ महीने बाद अपनी माँ का पेट फाड़कर बाहर आ गए। बाहर आते ही उन्हें इतनी भूख लगी कि उन्होंने सूर्य देव को खाने का प्रयास किया। फिर उन्होंने मछलियां खाई और जानवरों का खून तक पिया, लेकिन इससे भी उनकी भूख नहीं मिटी। और ये रेफरेंस हमें क्लाइमैक्स में भी देखने को मिलता है। जब गुलिगा देवा शिवा के अंदर होते हैं तो वो खाना मांगते हैं और खाते भी हैं, जैसे कि वो बहुत दिनों से भूखे हों। तो आगे हम वापस कहानी में चलते हैं। जब अंततः भगवान विष्णु ने उन्हें अपनी छोटी उंगली खाने को दी, तब जाके उनकी भूख खत्म हुई। फिर उन्हें वापस धरती पे भेज दिया गया। अब ये जानते हैं कि इन दोनों दैवों की एक साथ पूजा क्यों होती है और क्यों ये दोनों एक साथ रहते हैं। गुलिगा देव शिवगणों में से एक माने जाते हैं और इन्हें क्षेत्रपाल भी कहा जाता है। एक कथा के अनुसार एक बार पृथ्वी पर घूमते घूमते वो पंजुरली देवा की सीमा में चले गए, जहां पर दोनों ने भूमि पर नियंत्रण का दावा किया, जिसे पंजुरली देव और गुलिगा देव में युद्ध शुरू हुआ, जो बहुत दिनों तक चला। ये युद्ध इतना खतरनाक था कि जगह और लोग दोनों को बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ा। तब जल दुर्गा ने दोनों को शांत किया और उनसे भाई बहन की तरह रहने का आग्रह किया। बाद में गुलिगा ने भी पंजुरली का सम्मान किया और पूरे मन से पूजा की। इसलिए कुछ जगहों पर इनकी एक साथ पूजा की जाती है। जहाँ पंजुरली देव सौम्य स्वभाव के हैं, वही गुलिगा देव उग्र स्वभाव के, लेकिन फिर भी ये दोनों शांति से एक साथ रहते हैं। अगर इनकी ठीक से पूजा आराधना नहीं होती है तो ये देव अशांत हो जाते हैं। इसलिए उस भूमि को और वहाँ के संतुलन को बनाए रखने के लिए हर साल पूजा आराधना की जाती है, जिसमें पंजुरली देव के समक्ष एक बेहद प्राचीन नृत्य किया जाता है, जिसे भूताकोला कहते हैं। कोला का अर्थ तुलु भाषा में नृत्य होता है और भूता इस नृत्य का एक प्रकार है। ये नृत्य बहुत देर तक चलता है और जब नृत्य करने वाला व्यक्ति थक जाता है तब लोग उस अन्न को पंजुरली देव को समर्पित करते हैं। ये एक प्रकार से उनसे अपनी फसलों की रक्षा के लिए की गई प्रार्थना होती है। भूताकोला का नृत्य पारंपरिक माना गया है, मतलब ये कला पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है। जो व्यक्ति भूताकोला नृत्य में निपुण होता है वो अपने सबसे योग्य संतान को ही इसकी शिक्षा देता है और उसके बाद उसका वही बेटा भूताकोला के नृत्य को करता है। इसके लिए उसे कठिन प्रशिक्षण लेना आवश्यक होता है। केवल वही व्यक्ति भूताकोला नृत्य को करने के योग्य माना जाता है जिसका मन पवित्र हो और जिसके शरीर में उस नृत्य के प्रदर्शन के समय देव या भूत प्रवेश कर सके। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि भूताकोला क्या है और पंजुरली देवा के साथ गुलिगा देवा की क्या कहानी है।
अब बात करते हैं फिल्म में दिखाए गए भगवान शिव के रेफरेंस की। जैसा कि हम जानते हैं कि ब्रह्मा को सृष्टि का रचयिता, भगवान विष्णु को संरक्षक और भगवान शिव को विनाशक यानी दी डिस्ट्रॉयर कहा जाता है। उसी तरह इस फिल्म के लीड कैरेक्टर को प्रेजेंट किया गया है, जिसमें उसका नाम शिवा होता है, जो बचपन से ही एक रुद्राक्ष पहनते हुए आ रहा है और जिस पेड़ पे वो रहता है उसका नाम भी कैलाश है। क्लाइमैक्स से पहले आपको शिवा दी डिस्ट्रॉयर यानी विनाशक के रूप में दिखेगा, जहां वो स्मोकिंग करता है, जंगल में जाता है, शिकार करता है, बुरे लोगों को पहचान नहीं पाता, लोगों से मारपीट करता है, जल्दी गुस्सा हो जाता है। तो वहीं क्लाइमैक्स के बाद आपको वही शिवा पूरी तरह बदला हुआ नजर आएगा। बहुत से लोगों ने फिल्म में नोटिस नहीं किया होगा कि मुरली को लेकर भगवान विष्णु का रेफरेंस हमें दिखाया गया है, जहां एक तरफ शिवा जंगल का विनाश करता है तो वहीं दूसरी तरफ मुरली उसे बचाना चाहता है। अब लोग मुरली को कपटी कहे या बुरा, लेकिन वो भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण की तरह हैं, जो अपना काम करते रहते हैं। और अगर आपने नोटिस किया है तो इन्हीं की वजह से गुलिगा देवा का वो पूजा करने वाला पत्थर बाहर आता है, जिस वजह से क्लाइमैक्स में इसी पत्थर से टकराने से शिवा के अंदर गुलिगा देवा प्रवेश करते हैं और वो गांव वालों को बचा पाते हैं। साथ ही आप ये भी देख सकते हैं कि उनका नाम भी मुरली है, जो भगवान विष्णु के अवतार का ही नाम है। अब मुरली को हमने भगवान विष्णु तो शिवा को हमने भगवान शिव के रेफरेंस में देखा कि ये लोग पहले मिलते हैं और फिर आपस में लड़ते हैं और बाद में एक होके गांव और अपनी जमीन को बचाते हैं। ठीक उसी तरह जैसे देव पंजुरली और देव गुलिगा पहले मिलते हैं, फिर आपस में लड़ते हैं और बाद में एक होकर गांव और गांव के लोगों की रक्षा करते हैं। इसका मतलब ये है कि भगवान विष्णु के भेजे देव पंजुरली और उनके रेफरेंस में दिखाए गए मुरली उस भूमि के शासक बनते हैं, तो वहीं शिव जी के भेजे हुए गुलिगा देव और उनके रेफरेंस में दिखाया गया शिव, ये दोनों उस भूमि के क्षेत्रपाल बनते हैं। मतलब आप खुद ही सोचिए कि कितने डीपली इस मूवी को लिखा, डायरेक्ट और एक्ट किया गया है, जो कि ये सब एक ही इंसान ने किया है और वो है ऋषभ शेट्टी। अब अगर आपने ध्यान दिया होगा तो देवेंद्र सुत्तूर उसी तलवार से मरते हैं जिस तलवार को उनके पूर्वजों ने त्याग दिया था। राजा ने जो वचन देकर हथियार त्यागा था, उनके वंशज आगे चलकर उस वचन को तोड़ देते हैं। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि जब देवेंद्र सुत्तूर के पिताजी देवा के सामने वचन तोड़ने की बात करते हैं तो उनको क्यों छोड़ देते हैं, तो आपने खुद ही देखा होगा कि उनके पिताजी फिर भी देवा के सामने अपनी बात रखते हैं, मगर देवेंद्र सुत्तूर अंदर ही अंदर उस जमीन को पाने के लिए कितने षड्यंत्र रचता है। साथ ही वो जमीन को वापस पाने के लिए Bhootakola करने वाले गुरुवा को भी मार देता है, तो उसे ऐसी सजा तो मिलनी ही। और हम सभी ने देखा था कि गुरुवा जब जमींदार को फोन करके कहता है कि बात जेल तक पहुंच गई है, लगता है कुछ अनर्थ होने वाला है और आपको ही सब ठीक करना होगा, तो हम समझते हैं कि वो शिवा की बात कर रहा है, लेकिन वो शिवा की नहीं बल्कि देवा गुलिगा की बात कर रहा होता है, जिन्हें पता चल जाता है कि जमींदार क्या कर रहा है। और अगर आप ध्यान दोगे तो ये सीन तभी दिखाया जाता है जब जमींदार बात कर रहा होता है कि अभी जो मेरे दिमाग में चल रहा है वो अगर नहीं किया तो मैं शांति से नहीं रह पाऊंगा। यानी उस समय देवेंद्र के दिमाग में ये प्लान था कि वो गुरुआ को जमीन का लालच देकर भुताकोला में झूठ बुलवाकर जमीन हासिल करेगा और अगर गुरुआ नहीं माना तो शिवा को मुरली के खिलाफ भड़का के जमीन हासिल करेगा, जिससे गुरुआ को गुलिगा देवा का क्रोध दिख जाता है और वो जमींदार को चेतावनी भी देता है। पर जमींदार उसकी बात नहीं मानता, उल्टा वो बोलता है कि अगर मैं ही सब कुछ ठीक करूंगा तो तुम्हारा देवा क्या करेगा, और ऐसा बोल के वो एक तरह से देवा को ललकारता है, जिसका अंजाम क्लाइमैक्स में हम देखते हैं कि कैसे गुलिगा देवा खुद अपने हाथों से उसे तलवार से मारते हैं। अब बात करते हैं मूवी के एंडिंग की कि क्या शिवा मर गया या गायब हो गया और क्या वो कभी वापस आएगा। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि भुताकोला रिचुअल हमेशा से पीढ़ी दर पीढ़ी एक ही परिवार के वंशज करते आते हैं और ये हर किसी के बस की बात नहीं होती। भुताकोला ये कोई मनोरंजन के लिए नृत्य नहीं होता, इसमें परफॉर्मर को अत्याधुनिक परीक्षणों से गुजरना पड़ता है और कई सख्त नियमों का पालन करना पड़ता है, तब जाकर आह्वान करने पर देवा परफॉर्मर के अंदर आते हैं। तो जाहिर सी बात है कि शिवा को भी ये कभी न कभी करना ही था, क्योंकि उनके पूर्वज हमेशा से ये करते आ रहे थे। लेकिन एंडिंग में हम देखते हैं कि जमींदार के गुंडों के हाथों शिवा की मौत हो जाती है, लेकिन जमींदार को उसके पापों की सजा देना अभी बाकी था और क्योंकि अब भुताकोला करने के लिए शिवा के वंशज में कोई नहीं बचा था, तो गुलिगा देवा शिवा के अंदर आकर जमींदार को सजा देते हैं और साथ ही शिवा का वंश आगे बढ़े इसलिए शिवा को जीने के लिए कुछ समय और देते हैं। और अंत में जैसा कि हम देखते हैं कि लीला प्रेग्नेंट होती है, यानी कि यहाँ अब शिवा का वक्त खत्म हो चुका था और अंत में वो अपने पिता से मिलने के साथ ही उसी जगह से गायब हो जाता है जहाँ से सालों पहले उसके पिता गायब हुए थे। और यहाँ हो जाता है इस कहानी का दी एंड। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें और ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमें मोटिवेट करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।